Hello everyone, my name is Diya. Welcome to my channel Learn with Diya.
आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Lotus Kaju Katli. ये दिखने में जितनी सुंदर है उतनी खाने में भी बहुत टेस्टी है। हम इस मिठाई को बिना गैस जलाए, बिना मावा, बिना चाशनी, बिना सूजी, बिना घी के महज 10 मिनट में बनाएंगे। तो फिर मिठाई कैसे बनेगी? यही ट्रिक जानने के लिए आप मेरे वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें कि किस तरह से हम बाज़ार जैसी Lotus Kaju Katli बहुत ही आसानी से घर पर कुछ ही चीज़ों से बनाएंगे। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं मार्केट जैसी Lotus Kaju Katli बनाना। Lotus Kaju Katli बनाने के लिए मैंने यहाँ 200 ग्राम काजू लिए हैं, 2 टेबलस्पून कद्दूकस किया हुआ नारियल, हाफ टेबलस्पून इलायची powder, half tablespoon silver balls, half cup पिसी हुई चीनी और 2 और 3 टेबलस्पून दूध। सबसे पहले काजू को हम एक ग्राइंडर जार में डाल देते हैं और ग्राइंडर जार में डालने के बाद हमें काजू को इस तरह से पीसना होगा कि ये हल्का सा चिपचिपा हो जाए। इसके लिए हम काजुओं को रुक रुक कर पीसेंगे, यानी 10 सेकंड चला लिया, फिर रोक लिया और फिर 10 सेकंड चलाया, फिर रोक लिया। इस तरह से काजुओं को आप अच्छे से पीस कर पेस्ट बना लें। ये देखिए मैंने काजुओं को पीस लिया है। ये देखिए हल्का ये चिपचिपा है। आप 1 या 2 चम्मच दूध डालकर भी इसे पीस सकते हैं। अब काजू के पेस्ट को हम एक बॉल में निकाल लेते हैं। ये देखिए काफ़ी चिपचिपा है और बंद भी रहा है ये। अब इसमें डालेंगे आधा कप पिसी हुई चीनी, यानी चीनी का पाउडर। आप चीनी को मिक्सी में डालकर पीस लें और इस तरह से चीनी का फाइन पाउडर तैयार हो जाएगा। आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर। अब मैं इसमें डाल रही हूँ 2 चम्मच नारियल का बुरादा यानी डेसिकेटेड कोकोनट। ये ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो डालिए, अगर नहीं पसंद है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब अच्छे से मिक्स कर लें। अब इसको बाइंडिंग देने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ 2 या 3 चम्मच दूध। दूध गर्म या ठंडा नहीं है, नॉर्मल टेम्परेचर पर है। अब इन सबको मिक्स करके इनका एक डो तैयार करेंगे। दूध की मात्रा थोड़ी थोड़ी करके डालें, नहीं तो डो बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगा। मैंने यहाँ घी नहीं डाला, आप चाहे तो डो को स्मूथ करने के लिए हाफ टेबल स्पून घी डाल सकते हैं। डो को हमें ना ज़्यादा सॉफ्ट रखना है और ना ज़्यादा हार्ड रखना है, नॉर्मल डो तैयार करेंगे। ये देखिए हमारा डो बनकर तैयार है। अब हम इस डो को 2 हिस्सों में डिवाइड कर लेते हैं। एक हिस्सा छोटा लेंगे और एक हिस्सा बड़ा लेंगे। इस बड़े हिस्से में ग्रीन फूड कलर डालेंगे और इस छोटे हिस्से में रेड फूड कलर डालेंगे। फूड कलर थोड़ा ही डालें, अगर आपके पास लिक्विड फूड कलर नहीं है तो आप पाउडर फूड कलर भी डाल सकते हैं। हम डो को एक प्लेट में निकाल कर अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए ग्रीन बॉल बनकर तैयार हो गई है। अब हम ऐसे ही रेड कलर को भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
ये देखिए, हमारी रेड और ग्रीन बॉल बनकर तैयार है। सबसे पहले हम रेड कलर वाला डो यानी छोटा डो हमने जो बनाया था उस डो को हम लेंगे और उसकी छोटी छोटी बॉल्स बनाएंगे। थोड़ा थोड़ा डो लेते जाएं और गोल बॉल्स तैयार कर लें। ये लीजिए, हमारी सुंदर प्यारी सी छोटी रेड बॉल्स बनकर तैयार है। अब हम रेड बॉल से थोड़ी बड़ी बॉल्स ग्रीन डो से बनाएंगे। इसे हथेलियों के बीच में रखकर ऐसे गोल कर लीजिए। आप इसे ऐसे भी कर सकते हैं और फिर इसे गोल कर लीजिए। ये ग्रीन बॉल बनकर तैयार है। ये रेड बॉल से थोड़ी बड़ी है, यानी कि रेड बॉल छोटी और ग्रीन बॉल बड़ी है। ये लीजिए, मैंने सारी ग्रीन बॉल्स बना ली है। अब एक ग्रीन बॉल लेंगे और इसे इस तरह से हाथ से प्रेस कर लें। अब इसके बीच में रेड बॉल को ऐसे रख दें और हल्के हाथ से प्रेस करते हुए इसे बंद कर दें और अब इसे गोल कर दें। ये देखिए, हमारी एक बॉल बनकर तैयार है। इस तरह से आप सारी बॉल्स को तैयार कर लें। अब मैं आपको एक और बॉल बनाकर दिखाती हूँ। आप रेड कलर को बाहर लेना चाहते हैं और ग्रीन कलर अंदर, तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। ये देखिए, मैंने सारी बॉल्स को बना लिया है। अब हम इसे 20 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे और फिर इसे कट करेंगे। 20 मिनट हो गए हैं। ये देखिए, काफ़ी अच्छे से हमारी बॉल सेट हो गई हैं। अब हम एक बॉल लेंगे और इस तरह से इसे 4 भाग में कट कर देंगे। हमें इसे ऐसे कट करेंगे, पर ध्यान रहे कि ये नीचे से कट ना हो, बस हमें इसे ऊपर से ही कट करना है। अब lotus की पेटल्स आपको कितनी बनानी है, 4 बनानी है या 6, तो आप उस हिसाब से इसे कट कर सकते हैं। मैंने इसे 8 पार्ट्स में कट किया है, आप चाहे तो 4 पार्ट्स में भी इसे कट कर सकते हैं। अब इस तरह से कट करने के बाद आप इसे ध्यान से हल्के हाथ से खोल दें। ये देखिए, हमारी lotus काजू मिठाई बनकर तैयार है। मैं आपको एक और कट करके दिखाती हूँ। बस आपको ये ध्यान रखना है कि ये नीचे से कट ना हो, हमें ऊपर से ही इसे कट करना है। ये देखिए, मैंने सारी lotus Kaju Katli बना ली है। अब हम इस पर सिल्वर बॉल्स को डाल देते हैं ताकि ये दिखने में और सुंदर लगे। ये silver balls easily bakery shop से मिल जाती हैं। ये लीजिए, हमारी lotus काजू मिठाई बनकर तैयार है। क्या कोई कह सकता है कि मात्र 10 मिनट में बिना गैस जलाए आपने इस मिठाई को घर में बनाया है? जिस किसी के सामने आप इसे सर्व करेंगे तो आपसे ज़रूर पूछेंगे कि आपने ये मिठाई कैसे बनाई। तो आप इस भाई दूज पर इसे ज़रूर ट्राई करें और अपने भाई और परिवार को ये काजू lotus मिठाई बनाकर ज़रूर खिलाएं, क्योंकि इस मिठाई को कम मेहनत से और कम सामान में बहुत ईज़िली बनाया जा सकता है। अगर आपको मेरी lotus Kaju Katli मिठाई पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी रेसिपी को लाइक करें, फ्रेंड्स के साथ और रिलेटिव्स के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। Thank you.